नमस्कार दोस्तों, मैं Krishna Murti आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज एक सवाल आया हुआ था, सर ये one is to one, three is to one, two is to three, five is to one क्या होता है, कितने शेयर्स पे मुझे कितने शेयर्स बोनस मिलने वाले हैं। मैं ये स्प्लिट की नहीं बोल रहा हूँ, मैं बोनस की बात बोल रहा हूँ। कितने शेयर पे मुझे कितने शेयर्स बोनस मिलने वाले हैं, प्राइस जो है कैसे एडजस्ट होता है, ये सब चीज के बारे में बताएं। तो वीडियो देखते रहें, वीडियो अच्छा लगे कृपया लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। ये चीज आप छोड़ दें, इसके बारे में मैं बाद में आने वाला हूं। यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको बता दूं बोनस शेयर्स होता क्या है और कंपनी जो इसको बोनस शेयर्स को इशू क्यों करती है। सिंपल समझ लें, बोनस शेयर्स जो है आपका फ्री ऑफ कॉस्ट शेयर्स है जो कंपनी आपको एक्स्ट्रा देती है आपके डीमैट अकाउंट में जितने शेयर्स हैं उस प्रोपोर्शनेट में। यहाँ पे free shares given by company to its share holders. Share holders का मतलब क्या होता है, उस कंपनी का शेयर्स जिसके पास डीमैट अकाउंट में रिकॉर्ड डेट को है उसको बोलते हैं शेयर होल्डर्स। तो आपको जो है फ्री शेयर्स मिलता है उसी प्रोपोर्शनेट में जिस प्रोपोर्शनेट में आपका शेयर्स आपके डीमैट अकाउंट में है। मान लो बोल रहा हूं उस प्रोपोर्शनेट में शेयर्स आपका नहीं है, अगर आपका उस प्रोपोर्शनेट में शेयर्स आपके डीमैट अकाउंट में नहीं है तो उसका जो है प्राइस आपको पैसे जो है आपके बैंक अकाउंट में, आपके Trading अकाउंट में आ जाएंगे। जो बोनस शेयर्स देने का मेन ऑब्जेक्टिव होता है वो होता है प्राइस को रिड्यूस करना और लिक्विडिटी बढ़ाना, कि मतलब से यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स जो है वो भी आ सके। एमआरएफ आज तक स्प्लिट नहीं किया है, नेस्ले आज तक स्प्लिट नहीं किया है, उसका प्राइस देख लो 80,000 है, तो वो चाहे तो कर सकता है लेकिन नहीं कर रहा। वो डिपेंड करता है बोर्ड ऑफ मेंबर्स के ऊपर, कोई कंपल्सन नहीं है कि मतलब बोर्ड ऑफ मेंबर्स चाह रही है कि स्प्लिट हो जाए, बोनस हो जाए, वो बोर्ड ऑफ मेंबर चाहेगी तो होगा, नहीं चाहेगी तो नहीं होगा। आईटीसी क्या करती है, ऑलरेडी उसने स्प्लिट कर दिया है, फेस वैल्यू उसका 1 है, अब वो जो है उससे नीचे स्प्लिट नहीं कर सकती, तो वो क्या करती है one is to one bonus देती है। जैसे ही आईटीसी का प्राइस आपका 400 500 टच करता है, वन is to one bonus मिल जाता है आपको। तो ये जो है लिक्विडिटी इंक्रीज करने के लिए रिटेल मतलब छोटे-छोटे जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो भी उस स्टॉक को खरीद सकें, उस कंपनी में भागीदारी बन सके, इसके लिए जो मेनली जो है वो यूज करते हैं बोनस शेयर्स को। ये भी समझ गए। बोनस शेयर्स में क्या होगा, प्राइस आपका रिड्यूस होगा, नंबर ऑफ शेयर्स आपके डीमैट अकाउंट में बढ़ जाएंगे, जो फेस वैल्यू होगा वो चेंज नहीं होने वाला। स्प्लिट में क्या होता है, प्राइस भी रिड्यूस होता है, आपका नंबर ऑफ शेयर्स भी डीमैट अकाउंट में इंक्रीज होता है और वहां पे फेस वैल्यू भी कम होता है। ये सवाल। एक और सवाल, बहुत सा मिसकंसेप्शन आपके माइंड में है, बहुत से कमेंट आ रहे हैं सर डिविडेंड जो है बढ़ जाएगा। मैं फिर से बोलता हूं डिविडेंड बढ़ जाएगा, लेकिन जो है आप सोच रहे हो 10 टाइम्स बढ़ जाएगा, ये बिल्कुल गलत कॉन्सेप्ट है। अगर आपने थोड़ी बहुत अगर रिसर्च नहीं कर रखी है, जाके आप रिसर्च कर लें, जाके देखें आईटीसी जो है 4% 5% डिविडेंड देती है साल का, क्या वो स्प्लिट करने के बाद और बोनस इतने बोनस देने के बाद उसका डिविडेंड यील्ड 50% 70% का हो गया साल का? नहीं हुआ है। तो अगर बोनस मिलता है, स्प्लिट होता है, उसी प्रोपोर्शनेट में जो है आपका डिविडेंड भी कम होगा। डिविडेंड यील्ड जो है अगर प्राइस पे आप कंपेयर करते हैं, बहुत अच्छी कंपनी है 3 टू 4% देगी, अगर एचडीएफसी टाइप की कंपनी है तो 1% का डिविडेंड यील्ड देगी आपको। एचडीएफसी बैंक जो है हाल में ही one is to one bonus दिया हुआ था, क्या डिविडेंड यील्ड उसका वन परसेंट टू परसेंट हो गया है? नहीं हुआ है। तो चीजें कॉन्सेप्ट क्लियर रखें मार्केट में। टैक्सेशन के रिगार्डिंग बोनस का अलग आता है, वो जब भी आप अपने ब्रोकर का profit and loss account open करोगे वहां पे सब लिखा होगा, शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म क्या क्या है, वहां पे आप सिर्फ डाउनलोड कर लेना। स्पेकुलेटिव मतलब जो भी आपने इंट्राडे किया होगा उस पर आपको according to income tax slab pay करना है टैक्स। शॉर्ट टर्म में 15% प्लस सेस, लॉन्ग टर्म में आपका up to 1 lakh rupees per financial fee है पर पैन, उसके ऊपर 10% है। तो टैक्स की आप चिंता मत करें, टैक्स आप जाके ब्रोकर के प्रॉफिट एंड लॉस से डाउनलोड करेंगे, सारा ब्रोकर आजकल वही दे रहा है। Speculative, short term, long term, आपको कुछ कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, कब खरीदा था, कब कहाँ कितने में खरीदा था, क्या स्प्लिट हुआ है, क्या बोनस हुआ है, वहां से आप डाउनलोड कर लो और टैक्स पे कर लो। समझ गए टैक्सेशन भी क्या है इसका। बोनस में जो है मेनली आपका ये इशू होता है, sir five is to two bonus means one is to three bonus means, simple term में समझे, मैं लेफ्ट और राइट कैलकुलेट कर रहा हूं, आप समझ जाएंगे, आपको बात इन फ्यूचर कभी दिक्कत नहीं होने वाली, बोनस क्या आ रहा है क्या आ रहा है, बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। Left right, left right, left मतलब क्या होता है, इतने शेयर्स आपको मिलने वाले हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, उसमें आपको कोई एक्स्ट्रा पैसा पे नहीं करना। इतने बोनस शेयर्स जो हैं जो लेफ्ट वाले में है वो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिलने वाले हैं। राइट वाला वाले क्या मतलब क्या है, ये शेयर्स आपके डीमैट अकाउंट में होना चाहिए रिकॉर्ड डेट को, तभी आप शेयर होल्डर्स कहलाओगे। राइट वाला शेयर्स आपके डीमैट अकाउंट में होना चाहिए, तो इस शेयर्स के ऊपर आपको इतना शेयर्स मिलने वाला है। सिंपल कॉन्सेप्ट है। लेफ्ट मतलब number of free shares you will received in your demat account, right मतलब number of shares need to available in your demat account, मतलब इतना शेयर्स आपके डीमैट अकाउंट में है इतना मिलने वाला है। सर मान लो मेरे पास वन है तो, तो उस प्रोपोर्शनेट में जो भी शेयर्स होगा मिल जाएगा, या फिर आपका उसका पैसा जो है आपके Trading अकाउंट में या बैंक अकाउंट में पहुंच जाएगा। यह भी कॉन्सेप्ट क्लियर। यहाँ वन is to three का मतलब क्या हो गया, लेफ्ट मतलब इतने शेयर्स आपको मिलने वाले हैं, राइट मतलब इतना शेयर्स आपका डीमैट अकाउंट में होना चाहिए, तो वन शेयर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाला है थ्री शेयर पे। सिंपल कॉन्सेप्ट, लेफ्ट राइट का फॉर्मूला याद रखना बोनस में life long. Sir total number of shares कितने मिलने वाले हैं बोनस के बाद, मेरे अकाउंट में कितना दिखने वाला है, इसका भी एक सिंपल फॉर्मूला है, दोनों को ऐड कर लो। फाइव is to to मतलब seven, total number of shares आपके डीमैट अकाउंट में जो दिखेंगे बोनस के बाद वो दिखेंगे सेवन। वो बोनस जो न्यू शेयर है आपका, जो न्यू शेयर है वो आने में टेन टू फिफ्टीन डेज का टाइम लगेगा, वर्किंग डेज का, घबराना मत। टोटल नंबर ऑफ शेयर्स जो आपको डीमैट में दिखने वाले हैं वो दिखने वाले सेवन, दोनों को ऐड कर लो। बोनस में जो सिंपल फॉर्मूला आप याद रखो, फाइव इज टू टू है तो सेवन, वन is to three है तो फोर, मान लो टू इज टू थ्री होगा फाइव, जो भी जो भी रेशियो होगा दोनों को ऐड कर लेना। उन टू जितना नंबर ऑफ शेयर्स अभी आपके पास अवेलेबल है बोनस के बाद इंटू हंड्रेड कर देना। मान लो मेरे पास हंड्रेड शेयर्स हैं तो फाइव इज टू कितना हो गया सेवन, तो seven into hundred, total number of shares जो है मुझे सेवन हंड्रेड देखने वाले हैं बोनस के बाद। जब भी पूरा आ, क्या बोलते हैं फिफ्टीन वर्किंग डेज के अंदर वो न्यू शेयर्स भी मेरे डीमैट अकाउंट में क्रिएट हो जाएंगे। तो यहाँ पे वन इज टू थ्री है, मेरे पास हंड्रेड शेयर्स हैं, तो वन प्लस थ्री कितना हो गया four into hundred, four hundred shares हो गया।
तो टोटल नंबर शेयर समझ गए, बोनस के बाद कैसे दिखने वाला है, लेफ्ट प्लस राइट जो भी आपका लेफ्ट प्लस राइट जो भी है उसको ऐड कर दो, इनटू नंबर ऑफ शेयर्स जो है आप मल्टीप्लाई कर दो, टोटल नंबर ऑफ शेयर जो है आपके डीमैट अकाउंट में उतने दिखने वाले हैं। ये तो हो गया total number of shares. Sir price कैसे इसका एडजस्ट होगा वो बताएं। समझ गए, टैक्स समझ गए, ये टोटल नंबर शेयर्स कितना आने वाला है वो भी समझ गए। अब मैं प्राइस के बताने वाला हूं बात कैसे होती है। यहाँ पे कुछ टर्म समझ लें आप। रिकॉर्ड डेट मतलब इस डेट को शेयर्स आपका डीमैट अकाउंट में होना चाहिए। एक्स डेट मतलब आप रिकॉर्ड डेट से वन वर्किंग डे बिफोर। अगर आप ट्वेल्थ को बाय करते हो, मान लो फोर्टीन को रिकॉर्ड डेट है, थर्टींथ को एक्स डेट है, ट्वेल्थ को बाय करते हो, इलेवंथ को बाय करते हो, आप जस्ट जिस दिन बाय करते हो उस दिन से T plus two working days लगता है डीमेट में आने के लिए। अगर आप ट्वेल्थ को बाय कर रहे हो तो आप एलिजिबल हो स्प्लिट या बोनस के लिए। समझ गए, मैं बोनस बता रहा हूं यहाँ पे। तो अगर, अगर मान लो आप ट्वेल्थ में बाय की हो और इसका प्राइस थाउजेंड ही है तो थर्टींथ को नाइन ए एम को ही इसका प्राइस स्प्लिट हो जाएगा, या बोनस उसका जो है वो प्राइस आपका जो है कम हो जाएगा। एक्स डेट को ही, रिकॉर्ड डेट को नहीं होने वाला, ध्यान रखना, मैंने वीडियो बनाया हुआ है इसके रिगार्डिंग। एक्स डेट को ही हो जाएगा। रिकॉर्ड डेट को मतलब आज आपने बाय किया trading day, trading plus one day, trading plus two day, इस डेट को शेयर्स आपका चला आएगा आपके डीमैट अकाउंट में, तो आप एलिजिबल हो। आप अलेवेंथ को ही बाय करते हो तो आपका प्राइस जो एडजस्ट होगा, जो भी आपका ट्वेल्थ का क्लोजिंग प्राइस होगा, मान के चल रहा हूँ मॉर्निंग मॉर्निंग सेम प्राइस पे ओपन होता है, तो आपका नाइन ए एम को ही आप आफ्टर मार्केट ऑर्डर भी लगाओगे ट्वेल्थ के बाद तो काम नहीं करने वाला, नाइन ए एम को ही जो है प्राइस स्प्लिट हो जाएगा। तो अगर आप थर्टीन को बाय करते हो तो आप न्यू शेयर्स बाय करते हो, ओल्ड शेयर्स बाय नहीं करते। आप न्यू शेयर्स मतलब जो प्राइस स्प्लिट हो चुका है वो शेयर बाय करते हो आप। सिंपल कॉन्सेप्ट है, मैं यहाँ पे बता रहा हूँ आपको प्राइस कैसे स्प्लिट होता है। मान लो एक्स डेट की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, एक्स डेट से वन डे बिफोर आपने बाय किया किसी प्राइस पे, मैं मान के चल रहा हूँ आपने थाउजेंड पे बाय किया, थाउजेंड का प्राइस है, प्राइस कैसे स्प्लिट होता है? मैंने क्या बोला है, बोनस मतलब लेफ्ट राइट ऐड कर लो, टोटल नंबर से कितना हुआ two, two divide by number of price. अगर मान लो वन इस टू वन का बोनस मिल रहा है तो दोनों को ऐड कर लो, प्राइस से डिवाइड कर लो, आपको फाइव हंड्रेड रुपीज का प्राइस होने वाला है। आपके पास हंड्रेड शेयर्स हैं थाउजेंड के रेट पे, तो वन लाख का वैल्यूएशन हो गया। वन इस टू वन मतलब टू शेयर्स आ गए आप डीमैट अकाउंट में, टोटल नंबर शेयर्स टू हो गए, प्राइस हो गया फाइव हंड्रेड, तो फाइव हंड्रेड इंटू टू हंड्रेड कितना हो गया वन लाख। वैल्यूएशन आपका बिल्कुल सेम रहने वाला है, यहाँ भी सेम है, यहाँ भी सेम है। प्राइस समझ गए कैसे डिस्ट्रीब्यूट होता है। यहाँ मान लो थ्री टू वन है, टोटल नंबर शेयर्स कितना हो गया फोर, थ्री और वन कितना हो गया फोर, प्राइस कितना है फाइव फिफ्टी का, तो फाइव फिफ्टी का डिवाइड बाय फोर करोगे तो वन थर्टी सेवन पॉइंट फाइव आएगा। अगर मान लो थाउजेंड का प्राइस है, थ्री टू वन का क्या बोलते हैं बोनस है, तो थाउजेंड डिवाइड बाय फोर कर देना, टू फिफ्टी का प्राइस हो जाएगा आपको एक्स डेट को मॉर्निंग मॉर्निंग नाइन ए एम। ये भी कॉन्सेप्ट क्लियर। फाइव इस टू वन का मतलब क्या हुआ, दोनों को ऐड कर लो, कितना हो गया five plus one six, total number of shares कितने आने वाले डीमैट अकाउंट में सिक्स आने वाले हैं। प्राइस कितना है फिफ्टीन का, तो फिफ्टीन डिवाइड बाय सिक्स करोगे तो प्राइस इसका टू पॉइंट फाइव होने वाला है। अगर मान लो यहीं पे मैं फाइव इस टू वन करता हूँ सिक्स, तो थाउजेंड डिवाइड बाय सिक्स कर देना, जो प्राइस होगा वहां चला आएगा। मान लो यहाँ पे थ्री इस टू टू का बोनस है, तो थ्री प्लस टू कितना हो गया फाइव, थाउजेंड का प्राइस है, आपने बाई जिस दिन बाई किया है थाउजेंड का प्राइस है मान लो, तो उस प्राइस को डिवाइड बाय फाइव कर देना। एक्स डेट को मॉर्निंग मॉर्निंग अगर कोई प्राइस चेंज नहीं होता है तो आपका टू हंड्रेड का प्राइस दिखेगा।
तो समझ गए प्राइस भी कैसे आपका स्प्लिट होता है। आप जिस रेट को बाई करते हो उसके अगले दिन वैल्यूएशन सेम रहने वाला है, वैल्यूएशन में कोई चेंज नहीं होने वाला। Thirty thousand, thirty thousand after split, sixteen thousand five hundred, sixteen thousand five hundred after split, seven thousand five hundred, seven thousand five hundred after split. तो कॉन्सेप्ट समझ गए। टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने आने वाले हैं डीमेट अकाउंट में, दोनों को ऐड कर लेना और जितना नंबर ऑफ शेयर्स है इसको मल्टीप्लाई कर लेना। समझ गए, उतने उतने नंबर शेयर्स डीमेट में आने वाले हैं। प्राइस भी समझ गए कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है, जो भी प्राइस पे आप बाई करोगे दोनों को ऐड कर लेना, उससे डिवाइड कर लेना, जितना नंबर शेयर्स है उसको आप मल्टीप्लाई कर देना, वैल्यूएशन सेम रहने वाला है। तो प्राइस जितना प्राइस आप जिस प्राइस पे आपने बाई किया वन शेयर डिवाइड बाई जो भी आपका दोनों को ऐड करके डिवाइड कर लेना, सिंपल उसी प्राइस का आपको जो है मॉर्निंग मॉर्निंग रेट दिखने वाला है और कुछ चेंज नहीं होता है। तो ये भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। तो बस यही है, ये बस ध्यान रखना जो भी आप स्टॉक बाई करते हो स्प्लिट होने के बाद, अभी स्प्लिट का इशू चल रहा है, स्प्लिट में क्या होता है, ओल्ड फेस वैल्यू जो है वो कंपनी ले लेती है वापस और न्यू आईएसआई नंबर के साथ न्यू शेयर्स इंट्रोड्यूस करती है, उसमें थोड़ा टाइम लगेगा आपको, तो घबराएंगे नहीं, सब आपको सब कुछ चलाएगा, चिंता नहीं करनी आपको। बोनस में क्या होगा, ओल्ड शेयर आपको दिखेगा, न्यू शेयर आपको आने में थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन प्राइस स्प्लिट हो जाएगा तो आपको जो है लॉस दिखेगा, घबराना नहीं है। जैसे ही आपका न्यू शेयर्स ऐड हो जाएगा आपका लॉस दिखना बंद हो जाएगा। तो दोनों केसेज में आपको घबराना नहीं है, सिंपल कॉन्सेप्ट है, आपको शेयर्स मिल जाएंगे, प्रॉफिट सेम रहने वाला है। टैक्सेशन के बारे में चिंता मत करें, जाके प्रॉफिट एंड लॉस से आप डाउनलोड करोगे, speculative, short term, long term वैसे ही पे कर देना, सिंपल कॉन्सेप्ट है, मैंने बता दिया है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Trading और Demat Account लिंक जो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में है वहां पर जाकर आप ओपन कर सकते हो। कुछ भी सहायता होता है मैं नाइट को एट पी लाइव आता हूँ, वहां पर पूछ लेना। सारे social media site, Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, जहां भी आपको Learning Mirror दिखे ज्वाइन कर लो। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।